सतनाम शिरी वाहि गुरू सहब जीओ एक ओ अंकार सतनाम करता पुर्ख निर्पाओ निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सहपं गुर्परसाद जप आद सच जुगाद सच है पी सच नानक होसी पी सच परम सन्वानयो गुरू गुरू खालसा सा संगत जी वाहि गुरू जी का खालसा वाहि गुरू जी की फते चाल रहे लड़ी वार परसांग तानतान शेरी गुरू हारगो में साहिव जी महराजी दे अदे आईचोवी में वेच आज आपां पाई गुर्दास जी अदे प्रिथिये दे वेच होए संबाद दा परसांग सर्वन करांगे आओ बड़े प्रेम नाले है परसांग सर्वन करिए सो पिशले प्रसांग वेच अपां सर्वन कीता सी के प्रिथिये अते सुलही दोमे अपने चेतवेच गुरू जी बारे बुरा चेतवदे सन पर शिरीगूर अरजन देव जी सदा अपने हिर्देवेच सरलस वावर्त देहान साड़े पिता दा पुतर फिर उमर विच वटा है नगर विच्चों उजड़के निकल गया है दुखी होके नगर छड़ गया है बालक नू जहरती निद्या नू सुनके सै नहीं सक्या है जद होर कोई उपा नहीं बणया है उठके चले जाना ही ठीक समझा है साड़ा ता इको ही रखा प्रभू करतार है साड़ा बुरा कौन कर सकदा है वाल विंगा भी नहीं हो सकदा होन उसनू बला के नगर दे विच्च समझावांगे उसनू बहुत वड़ी वड़्याई देवांगे ते उस दा बहुत जास करके परसन होंगे जे उजड के बार फिर्दा है ता साड़ी भी निद्या हुंती है प्रानु वेख नहीं सकते चिंता तुर हो के कड़्या है गुर्ता पिताजी ने जिती है ते नगरी शिरीगुर अर्जन देव जी ने खोले है उननु नेडे भी वेख नहीं सकते कड़ के वदा किता है वडे प्रानुतिर का रहा है सन्मान नहीं किता इस दा मतलब गुरु जी आप ही लोपी हो गई इस तरह गुरु जी ने समझया इतियाद लोग केंदे हन गुरु जी ने विचार किती पले, बेदी अते त्रेहन कुल इंज उचारन कर दे हन साड़े ते दोश लाओं दे हन असल पेद नहीं समय दे इस करके सानू उसनू वापस लिवना चाहिदा है ताके निंद्या खत्म हो जावे दया दे सागर पावशिरी गुरु अरजन देव जी ने फिर दया वेच एह रिती विचारी के बाहर फिर्दा सारे परवार सहत दुख पा रहा है गुरु जी ने फिर विचार करके एह समय लिया के एह तुरका दे पास गया है ओह नियाएं वास्ते महान कष्ट पाके पुखार करेगा फिर ओह दोष्ट साड़े पास ओन के एह गाल चंगी नहीं है फिर वड़ा विरोल खड़ा हो जावेगा ते कीरती फिकी पैजावेगी ए सारे कार्व गुरु जी ने अपने हिर्दे वेची विचारे ते अपना मता पका कर लिया के होन उसनु बुलाओ फिर पाई गुर्दास जी नु अपने पास बुलाया ते पास बिठा के ओनानु सारी गल समझाई प्राप्रिथिया हेहर पेंडे वेच रंदा है तुसी एथे चल के जाओ सनमान दे बचन कहो ते उसनु अपनी नगरी वेच लेओ अनेग विदिया नाल तान अते उपहार ओदे हन ओ सारे तो अनु अरपन करदे हन साडे नाल मेलके ओना दी वर्तों करो विरोध अते क्रोध नु छटो जो वड़ी कला दे मूल हन असनी तेरे नाल कोई पेदबावना नहीं रखांगे तेरी आगयान सार ही चलांगे निश्कप्ठ होके सब दे मालक बनके चलो सारे ना पला चाहो ते परसन चित होके सुखी सुखी रहो वड़े स्थान ते होन हो जाओ ते हिर्दे वेच सरल सुबा तारन करो छोटे आँ दे आउगणान नु छड़ो अते सब दी रख्या करो अंसी सारे जिन्ने भी हां तो आड़ी आगया वेच चलांगे परवार वेच कल्या चंगी नहीं हुंदी इसनू नु छेत विचना लेओ परवार वेच कलेश चंगा नहीं हुंदा इसनु छेत विचना लेओ हारन नाड सुख होंदा है जितन नाड दुख होंदा है जे सारें विचन निंद्या पसरे ता ओहो जीवन तिरकारन योग है साथगुरू ती गदी वड़ी है इस लैग बणो सिख सेवक बहुत स्याने अते स्रेष्ट मतवाले हन ओहो वेग के ही पुजा कर दे है फिर परलोग दा विशाल सुख शोख गुणा करके ही मिलदा है दोमा स्थान ते मुख उजल होंदा है अते दुख कदी भी तंग नहीं करदा इतियाद पाई गुर्दाज जीनों समझा के केहा के वड़े परानों इते लियाओ ते होन उस दे पास जाओ ए सुणके पाई गुर्दाज जीने दोमे हथ जोड के बेंती कीती हे शिरीव गुरुजी मैं तो अड़ी आग्या मन के जावाँगा पर मैं भी जान दा हाँ ओ आएगा नहीं जिसने अनेका अगण तारन किते हो यहाद जे यसी चंगा कहाँगे ता उसनों बुरा समझेगा उसने सारी अकल ही विसार जथती है एक है के गुरुजी दे चर्न कमला ते सीस्तरया बड़े प्रेम नाल बंदना करके बाहर आ गए कई सेवक अपने नाल लेले ते रस्ते रस्ते चल पे कुछ समय बाद उत्थे पहुँच गए जित्थे हेहर पिंड बेचे वस्दे सी पिंड बेच डेरा करके रात उत्थे विश्राम कीता अगले देन इशनान करके गाल बेच कपड़े पहने ते प्रिथिये दे पास चले गए ते बंदना करके बैठ गए फिर जो कुछ भी गुरु जी ने कहा सी उस सारी बेंती नो बियान कर देता साथगुरु रामदाश जी दा शुब गुणा वड़ा शुब कार है जगत दे लोग जिसनो रामदे ब्राबर महान मन देहन ओना दे तुसी जेठे पुतर अदे तो अड़ी उजल कोल है शिरी गुरु नानक देव जी दी गदी वरगी होर कोई दुजी नहीं वेकी है महापुर्ख साथगुरु अम्रदाश जी पूरण करामात वाले सन ओना दे ब्राबर होर कोई सुंदर गुणा वाला ग्यानी नहीं है ओना दे अड़ी माताजी दे पिताहन जीना ने गुर्ता दिती नान के दाद के दोमे कुला जाग विच उजल जानिया ओना दा एक काम उजजित है के तो अड़ा ओो चंगा जोंदे है जिस गल्दी जगत स्राहना करे ओही काम करना चंगा है तुसी सोटी बांस विच जनम ले आ है वड़ियां वहाँ वड़े खत्री सूर में हो तुरका अगे बेनती करन लई उत्षाहित होए हो इस गर के शिरीगुर अरजन देव जी ने बहुत सनमान नाड़ आप जी नू बुलाया है के आके अपने नीजी स्थानते वसो गुरु जी दी कही होई सारी गल पाई गुर्दाह जी ने सुनाई जेड़ी बीद गई है उसनू जान देओ अगे लई आपो विच सुला सफाई रखो सारे अपने कारविच मिलो और ते मेल मिलाप करलो क्योंकि एकले ते फिर बहुत बिपता आपेंदी है ते एकला फिर मारे जन्दा है सारा तान दौल तुसी लेलवो ते तुसी मालक बन जाओ सब कुछ अपने हथानाल देओ असी नीवे होके खड़े रहांगे जादपाई गुर्दाज जी ने कैया के सारी गल समझाई ता प्रिथिया होर क्रोध विच आ गया ते उसने दोमे पवाँ उपर चड़ा लें लालखा वखा रहा सी ते होंट फर्क रहे सान क्रोध विच परया होन करके बोलिया नहीं सी जानता ते बहुत सा चड़या होया सी बड़ी कठोर बोली विच गाड़ा गड़न लगा पहला वड़ा कपट करके मेरा अपमान किता है मेरे उते चूठी तों मतला के मेरी निंदया सारे बरगड़ किती है अते सारे लोकां पासों बहुत गाड़ा दिवाईया है होन मनोन वास्तित अनुपेजया है एक होर छालर रचया है पहला बड़ा उत्ष्यावद आके नगर विचों कड़या है होन तक तो अनुपति हवा नहीं लगी है बड़े कुमांडवेच ठंड़ी छाती करके कारविच बैठे हो प्रिथिये दा अनादर एक परकार दी एहे प्रिथवी है अते सुलही दा मेंनू मेलना एक परकार दा बीज है जो तलाब बना के मेरा प्रताव वद्या है ओ एक परकार उस बीज नू सिंजेया है पाब पाणी दिता है दिलीनू ज़ाद मैं जावाँगा ता ओहो बीज ओके द्रक्त बन जावेगा जाद मैं जाके जहांगी नू मिलांगा ता एहे ब्रिच वाद के बहुत उच्चा हो जावेगा जाद मैं जहांगी उर्पास जाके फ्रयाद करांगा ता एह द्रक्त कुसम दे फुला नाड खेड़ पवेगा एह ब्रिच फिर बड़ा सुगंदित हो जावेगा जाद शाह गुसे वेचा के मेरा पक पुरेगा जाद शिरी गुरु अर्जन देजनों फड़ के मंगवा लवेगा ता फिर इस ब्रिच नो पारी फ़ल लगेगा जाद मैं गुर्ता प्राफ्त कर लवाँगा ते एह सुंदर फ़ल पक जानगे चारे पासेंदी संकत फिर आके मैंनू तान पेट करेगी सारे जगद विच मेरा जास फैल जावेगा और ते मेरी वड़ी वड़े ही होवेगी इस फ़ल नो प्राफ्त करन वास्ते मैं उपा कर रहे हाँ जा तुसी अपने हिर्दे वेज जानोगे ताद मैं एह सब कुछ कर लवाँगा होन तो ही डर्न लग गए हैं हाले ता बाश अनू मिले भी नहीं हाँ ओ चौदे हान के एक अल मोक जावे ते मैं गुरू बने रहाँ इस करके तानू मेरे पास पेज़ा है इस तरह कुछ नहीं ले सकोगे जो तुसी च्छालता अर्न किता होया है जाद वड़ा दुख पोगोगे ता मैं शुक मननागा जे तानू दुख दिते बगएर मैं जगताराई प्राफ्त कर लवाँ ता मैंनू कोई भी परसानता नहीं होवेगी इस करके ओह किसे कम नहीं पावे करोड़ा भी जदन करोगे ता एह दुख नहीं खतम होवेगा मैं शुरी गुर अर्जन देव जीनू दुख देके गुर्ता प्राफ्त कराँगा एह सुनके पाई गुर्दास जी ने हाथ जोड़के कहा तुसी शुरी गुरु रामदास जी दे बुद्धिवान पुतर हो होन तिन्ने प्राम मिले के सोख लवो किसे परकार दे पदारत दी काट नहीं है राल मिले के खाओ तिन्ना वेचों किसे नू भी कष्ट होवे ता सारे दुखी होंदे हन तो अडे वेच फेर प्राह होन दा मो प्रगट होवेगा जेमे केमे भी होवे पिछले कुसे नू होन जान देओ कौन जान दा है किसने बुरा किता है सब कुछ होन पल जाओ साफ देल नाड होन अपने नगर वेच चलके वसो सांगतानों मिलके दर्शन देखे पेटामा लवो शिरीगुर अरजन देव जी सदा ही सनिमर हन अते छाल चू उटतों रहत हन दया खेमा समेथ ग्यान देपंड आर हन अते सारे गुणा वेचे चत्र हन शिरीगुर अरजन देव जी दा जा सन के प्रिथिया साड़ गया ते बड़ी उची दिती बोले आ चले जाओ बोलो नहीं मैं तो अड़ा आदर रख्या है वरना ऐसी करवावागा साड़ देनू होर साड़ दे हो शिरीगुर अरजन देव जी इता खोटनाल परे हन ओनानू शुबते सुशील केंदे हो ओनानू पुत्र समेथ मारांगा गुर्ता प्राप्त करके फिर मैं परसन होगा तो अड़े कैंड़ की हुंदा है जिस तना देव हन मैं जान दा हन राद दिन में नू चिंता लगी रहती है गुरु अरजन देव जी नू मार के ही सुख पामागा फिर पाई गुर्दाश जीने करोध वेचा के किहा शिरी गुरु अरजन देव जी जगद वेच सूरस मान हन उल्लू रूप मूर्खाने ओना नू जाने नहीं है जद संत कमल दे लाल फोलवां फिड़ दे हन ता सब मनुक सोख पोंदे हन निंदक रूप चोर दुखी होके जो केंदे हन उस नाड़ शिरी गुर अरजन देव जी दा कुछ काटनी जावेगा जेड़ा प्रिथिय ना नाड़ चंद लगा है ओ फिका पैजावेगा तेरी पक्खी तारे सारे उड़े आणगे ते फिर नजर नहीं आणगे होन मेरे बचन मानके बाद विच बहुत पश्तावेगा पावे किन्ना भी जोर लाला है तेरा कुछ भी वसनी चलेगा ओना ना जरे जानवले नू उजर्या है महान करामात सहत हन पर ओह करामात किसे नू भुखोंदे नहीं हन नहीं ता टेड़ा वेग के सारे जगता नाश कर सकदे हैं तान ओना दा हिर्दा है जिन्ना ने एनी वड़ी महान शक्ती पही है अपनी शक्ती नू गुपत रखके होर लोकाम आँगे रंदे हैं ओना ने तो अड़े हित वास्ते ही केहा है जे मन जाओगे ता सुख पाओगे तुरका आगे फ्रयाद करन नाल की तेरी शुटियाई नहीं होवेगी कार विच बैठे हों नाल बहुत देश्त वानू गुरू मन नणगे जिस करन वड़ियाई मिलेगी अते सारे विच विशेश व्यक्ती बनके अनद पाऊंगे नहीं ता जेडा तुसी ब्रेश केहा है उसनों कटन वास्ते को हाडा रूपी गुरू जी दा बजन ही काफी है ओना दे मुख विच्चों एक वाक निकलन नाल सारा सडके स्वा हो जावेगा ओना दी तुसी महमा नहीं जान दे केवल प्रास हमें दे हो क्यों लोग प्रलोग दी गदी विनाश करन ली हाठ कर रहे हो इस तरह पाई गुर्दाश जी ने सब रितिया अनुसार बजन कहे पर बबब प्रिथी चंद जी ने महान कश्ट नो तारन किता होया है ते परतीत नहीं आ रही है सो साथ संगर जी थे तीसरी रास्दा चोवी मुँआ अदे आई समाप्त हुंदा है जी पर संग सुनो दे होये होया अनेग पुलना चुका दी खिमा करनी जी वाहिगरू जी का खालसा वाहिगरू जी की फते